नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं निश्चित उद्देश्यों के सिद्धांत के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम लास्ट क्लासेस के माध्यम से मैंने आपको बताया था कि हम जो है अब शिक्षण के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर डिस्कशन करेंगे और शिक्षण के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत के अंतर्गत मैंने आपको लगभग बारह सिद्धांतों के बारे में बताया है। और लास्ट क्लासेस में मैंने आपको सबसे फर्स्ट सिद्धांत क्रियाशीलता का सिद्धांत या फिर करके सीखने के सिद्धांत के बारे में बताया। उसके बाद मैंने आपको अभिप्रेरणा के सिद्धांत के बारे में बताया और उसके बाद मैंने आपको आवृत्ति के सिद्धांत के बारे में बताया। तो आज की क्लास में हम कुछ और अन्य सिद्धांतों पर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए जानते हैं आज की क्लास में पहले हम सबसे पहले जानेंगे निश्चित उद्देश्यों के सिद्धांत के बारे में। तो पहला सिद्धांत है स्टूडेंट्स आज की क्लास का निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत, और इस सीरीज का ये फोर्थ सिद्धांत है जिसका नाम है निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत। स्टूडेंट, निश्चित शब्द से आप समझ पा रहे हैं कि निश्चित का अर्थ होता है कोई भी चीज जो फिक्स हो जाता है और उसके उद्देश्य यानी कि जो आपके टारगेट होते हैं, यानी कि जो आपके लक्ष्य होते हैं, उद्देश्य होते हैं, जब कोई उद्देश्य आपका निश्चित हो जाता है तो उसके सिद्धांत को आपको पढ़ना है जो मनोवैज्ञानिकों ने सुझाव दिए हैं निश्चित उद्देश्यों के सिद्धांत के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि निश्चित उद्देश्य के सिद्धांत होते क्या हैं। तो सबसे पहली बात तो ये स्टूडेंट्स कि शिक्षण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। देखिए, जो आप टीचिंग करते हैं, जैसे कि मैं आपके सामने इस समय जो ये SUPER-TET से रिलेटेड साइकोलॉजी के कंटेंट लेके आ रहा हूँ और मैं आपको शिक्षण कौशल के अंतर्गत shikshan_adhigam के सिद्धांत टॉपिक को पढ़ा रहा हूँ, तो मेरा उद्देश्य क्लियर है स्टूडेंट्स कि मैं आपको shikshan_adhigam के सिद्धांत टॉपिक से रिलेटेड जो भी प्रश्न आपके एग्जाम्स में बनेंगे वो यहीं से बनेंगे और मैं आपको इस तरीके से कंप्लीट कराऊंगा ताकि यहाँ से कैसा भी प्रश्न बने, चाहे इजी प्रश्न बने या फिर टफ प्रश्न बने, आप किसी भी तरीके के प्रश्न को इजीली क्लियर कर पाएंगे। लेकिन वो कंडीशन तब कर पाएंगे जब आप उसको डिटेल में स्टडी करेंगे, उसको समझने की कोशिश करेंगे, उन उद्देश्यों को जब आप अपने व्यवहार में उतारेंगे तभी आप इस टॉपिक को समझ भी पाएंगे और इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे उनको भी इजीली कर पाएंगे। तो कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स की जो शिक्षण प्रक्रिया होती है वो एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, यानी कि जो आप टीचिंग प्रोसेस करते हैं आप अपनी कक्षा में, क्योंकि आप एक अध्यापक हैं, जब आप बीएड या फिर डीएलएड प्रशिक्षण लेकर आए हैं तो आप अध्यापक बन चुके हैं और उसके बाद आपने UP-TET और C-TET क्वालिफाई किया होगा, तो आप एक स्टेज को पार कर चुके हैं और आप, आप दूसरे स्टेज की तैयारी कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर बात यह है कि जब आप टेट का एग्जाम क्लियर करते हैं तो आप एक शिक्षक पात्रता परीक्षा को जब क्लियर करते हैं तो आप एक अध्यापक बन चुके होते हैं। तो आप शिक्षण प्रोसेस से अवगत हैं, आप जानते हैं, लेकिन आपको ये भी पता है कि जो शिक्षण प्रक्रिया है वो एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। और स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, कोई भी कार्य होता है वो उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए। यदि उद्देश्यपूर्ण होता है तभी आप उसमें सफल हो पाते हैं और यदि आपका उद्देश्य पूर्ण नहीं होता तो आप सफल नहीं हो सकते। आधे अधूरी तैयारी से आप किसी भी एग्जाम को, चाहे अपने जीवन के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, अपने जीवन में कुछ भी कर रहे हैं, यदि आपका उद्देश्य पूर्ण नहीं है तो आप सक्सेस बिल्कुल नहीं हो सकते। तो ये बात आप निश्चित कर लीजिए, इसको आप अपने SUPER-TET से रिलेट कर लीजिए कि अगर आप मानते हैं कि आप SUPER-TET क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप पहले अपने आप से वादा कीजिए और अपने आप को बताइए कि मैं क्लियर कर चुका हूं और उसको क्लियर करने के लिए जो भी गतिविधियां करने हैं उन सभी को मैं करने के लिए तैयार हूं। यदि आप अपने आप से इस तरीके से वादा करते हैं तो आपका उद्देश्य बिल्कुल पूर्ण होता है और उसके बाद आपको कर्म करने की आवश्यकता है। और यदि आप एक सही डायरेक्शन के साथ, सही डिसीजन के साथ कर्म करते हैं तो अवश्य ही आपका उद्देश्य पूर्ण होगा और आप अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करेंगे। तो कहने का मतलब शिक्षण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ से भी एग्जाम्स में सीधा-सीधा प्रश्न आपके लिए पूछे जाएंगे कि निश्चित उद्देश्य के सिद्धांत के अंतर्गत शिक्षण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, यानी शिक्षण एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, ये किस सिद्धांत के अंतर्गत आता है, तो ये निश्चित उद्देश्य के सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं। इस तरीके से आपसे एग्जाम्स में प्रश्न पूछ लिए जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट स्टूडेंट्स इसमें है कि शिक्षण की सफलता शिक्षण के उद्देश्य से नियंत्रित होती है। प्रत्येक पाठ का कोई ना कोई लक्ष्य होता है, यदि शिक्षण उसी दिशा में किया जाए तो प्रभावी होगा। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो मैंने लाइन ऐड की है इसमें क्या है कि शिक्षण की सफलता शिक्षण के उद्देश्य से नियंत्रित होता है, यानी कि जो शिक्षण की सफलता है, आप जो शिक्षण की सफलता प्राप्त करना चाहते हैं वो आपके शिक्षण के उद्देश्य से नियंत्रित होता है। यदि आपका उद्देश्य नियंत्रित है तो आपका जो शिक्षण है वो सफल अवश्य होगा। कहने का मतलब ये है कि अगर आपका उद्देश्य SUPER-TET को क्वालिफाई करने का है तो आप इजीली कर पाएंगे, लेकिन सिर्फ SUPER-TET क्वालिफाई करके ही आपको जॉब नहीं मिलेगी, उसके बाद भी आपको एक्स्ट्रा मार्क्स गेन करने होंगे ताकि आप अपने आप को सेफ जोन में रखें। तो यदि आप SUPER-TET में अपने आप को सेफ जोन में रखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको पहले उद्देश्य को पूर्ण करना होगा। यदि आपके उद्देश्य आपके नियंत्रण में होंगे, नियंत्रित होंगे, तो आप अपने प्रोसेस में, आप अपनी गतिविधि में, आप अपने लक्ष्य को हासिल करने में सफल अवश्य होंगे। तो कहने का मतलब शिक्षण की सफलता शिक्षण के उद्देश्य से नियंत्रित होती है, यानी कि वो उद्देश्य पर डिपेंड करता है कि आप कैसी सोच रखते हैं। अगर आप 100 नंबर की सोच रखकर तैयारी कर रहे हैं तो आपके 90 मार्क्स आएंगे, 110 का टारगेट लेकर तैयारी कर रहे हैं तो आपके 100 मार्क्स आएंगे, और यदि आप 130 का टारगेट लेकर कर रहे हैं तो आपके 120 मार्क्स आएंगे। तो डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप अपने उद्देश्य को किस तरीके से नियंत्रित करते हैं। यदि आप अपने उद्देश्य को नियंत्रित कर सकते हैं, कब आपको स्पीड बढ़ानी है, कब आपको स्पीड को कम करनी है, किस तरीके से आप इस SUPER-TET एग्जाम्स के पूरे सिलेबस को कंप्लीट करते हैं, यदि आपका उद्देश्य बिल्कुल कंट्रोल में है, आपको पता है कि किस समय किस कार्य को करना है, किस वर्क को कितना समय देना है, तो इसका मतलब आप अपने प्रोसेस में सफल अवश्य ही होंगे। तो शिक्षण को आप अपनी गतिविधियों के साथ ऐड कीजिए। यदि आप इसको फील करेंगे तो आप इजीली इन सभी बातों को समझ पाएंगे और आपके एग्जाम्स में जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे उनको आप इजीली कर पाएंगे। कहने का मतलब स्टूडेंट्स ये है कि इस टॉपिक को पढ़ने के पीछे रीज़न सिर्फ इतना सा है कि आप इन टॉपिकों को पढ़ें और इनके जो भी उद्देश्य हैं उन उद्देश्यों को आप अपने व्यवहार में उतारिए। यदि आप अपने व्यवहार में उतारेंगे तो आप एक प्रभावी अध्यापक कहलाएंगे, आपका प्रभाव आपकी कक्षा में देखने को मिलेगा।
जो भी बच्चे आपसे मिलेंगे, जो भी बच्चे आपसे पढ़ेंगे, वो आपसे प्रभावित होंगे और आपका पढ़ाया हुआ उन सभी क्लास के सभी बच्चों को, मैक्सिमम बच्चों को वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगे। जीवन में दोबारा उस टॉपिक से रिलेटेड उनके मन में कोई डाउट्स नहीं होगा। जैसे जैसे अपने स्टडी को आगे बढ़ाएंगे वो आगे बढ़ते जाएंगे, लेकिन उनका बेस मजबूत हो जाएगा। तो कहने का मतलब इसीलिए आपको अपने प्रभावी शिक्षण के लिए इन सभी गतिविधियों को, इन सभी सिद्धांतों को, सभी शिक्षण सूत्रों को, जो भी मैंने अभी तक आपको इस टॉपिक के अंतर्गत बताया, उन सभी चीज़ों को फील करना होगा। पढ़ने के साथ साथ आपको फील करना होगा और आपके व्यवहार में उतारना होगा। यदि आप व्यवहार में उतारेंगे तो क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पाएंगे। तो इसमें आपने देखा कि शिक्षण की सफलता शिक्षण के उद्देश्यों से नियंत्रित होती है। प्रत्येक पाठ का कोई ना कोई लक्ष्य अवश्य होता है, यानी कि कोई भी पाठ आप, कोई भी लेसन को आप पढ़ाते हैं तो उसका कोई ना कोई मैसेज होता है, कोई ना कोई टारगेट होता है। यदि शिक्षण उसी दिशा में किया जाए तो प्रभावी होगा, यानी कि जो टारगेट वो देना चाहते हैं, जो लक्ष्य उनका होता है, यदि उन्हीं लक्ष्य को ध्यान में रखकर आप उन्हें हासिल करने के लिए उन्हें प्रेरित करते हैं, उनको समझाते हैं वो टॉपिक, तो वो टॉपिक उनको जो है ईजिली समझ भी आ जाता है और उस टॉपिक का प्रभाव उस बच्चे पर पड़ता है कि वो जब भी उस टॉपिक को देखता है, उस टॉपिक से रिलेटेड चीज़ों को देखता है, तो उसके दिमाग में वो सारी बातें उनसे रिलेटेड याद आ जाते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको एक लास्ट क्लासेस के माध्यम से बताया था कि जब हम एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में कुछ क्वालिटीज़ को जानना चाहते हैं, उनके बारे में कुछ उनकी विशेषताओं को जानना चाहते हैं, तो हमें बच्चों को क्या करना होगा, सबसे पहले उनको एपीजे अब्दुल कलाम के चित्र को या फिर उनके किसी पिक्चर को या उनका कोई फोटो होगा, उस फोटो को आपको बच्चों के सामने प्रस्तुत करना है और उसके बाद बच्चों को दिखाना है कि ये जो व्यक्ति आप देख रहे हैं इस पिक्चर में वो एपीजे अब्दुल कलाम है और एपीजे अब्दुल कलाम की जो भी विशेषताएं आप वहां पर बताएंगे पॉइंट टू पॉइंट, वो सभी विशेषता उन बच्चों के जीवन में हमेशा याद होंगे। वो जीवन में कहीं भी जाएंगे, किसी भी माहौल में होंगे, जैसे ही वो एपीजे अब्दुल कलाम को देखेंगे तो वो सारी बातें जो आपने उनको बताई, उनका नाम से लेके उनके बायोडाटा से लेकर उन्होंने जीवन में जो संघर्ष किया, लोग उन्हें जिस नाम से जानते हैं, जो भी बातें आप उनको बताएंगे वो ध्यान रहेंगे उन बच्चों को। तो ये होता है स्टूडेंट्स प्रभावी शिक्षण। तो कहने का मतलब यह है कि आप जो शिक्षण करने जा रहे हैं उस शिक्षण का जो उद्देश्य है वो पूर्ण होना चाहिए। यानी स्टूडेंट जब भी आप कोई शिक्षण प्रोसेस करने के लिए जाते हैं, किसी भी कक्षा में जाते हैं, तो आपका उद्देश्य बिल्कुल पूर्ण होना चाहिए। यदि आपका उद्देश्य पूर्ण है तो इसका मतलब आपका जो शिक्षण का जो प्रभाव है वो बच्चों पर अवश्य पड़ेगा। जिस बात को आप समझाना चाहते हैं वो बच्चे इजीली उस चीज़ को समझ पाएंगे। दूसरी बात यह है कि ये सारे उद्देश्य जो भी होते हैं स्टूडेंट्स, इन सभी को आपको नियंत्रित करना होना आना चाहिए। ये चीज़ आपको कंट्रोल करना है। यदि आप नियंत्रण अपने आप को कर सकते हैं, आप अपने उद्देश्य को नियंत्रित कर सकते हैं, इसका मतलब आप जीवन में कुछ भी हासिल कर सकते हैं।
बात यह है कि हर कोई अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता और जो व्यक्ति कर लेता है वो फेमस इंसान होते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए स्वामी विवेकानंद कह लीजिए, एपीजे अब्दुल कलाम कह लीजिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल कह लीजिए, जितने भी शख्सियत हैं आपके आसपास आपने अपने जीवन में देखा है, सुना है, रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, जितने भी आपने अपने जीवन में इन बड़े-बड़े बुद्धिजीवियों को जिनको भी आपने देखा है, सुना है, जिनके बारे में भी आपने किताबों में पढ़ा है, वो सभी शख्सियत अपने उद्देश्य को कंट्रोल करते थे। इसी वजह से वो आज आप जानते हैं। उनके जाने के बावजूद भी, उनके इस संसार को छोड़ने के बावजूद भी आप उन्हें जानते हैं, उन्हें पहचानते हैं और उन्हें इंस्पायर, उनसे इंस्पायर होते हैं। तो कहने का मतलब यदि आप अपने लक्ष्य में देखिए, ये यहाँ पर आप सुभाष चंद्र बोस नहीं बन सकते, आप भगत सिंह नहीं बन सकते। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो अपने उद्देश्यों को पूर्ण कर पाते हैं। बट मेरा कहने का मतलब आप अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए एक जॉब पाना चाहते हैं, तो यदि आप जॉब पाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके उद्देश्य बिल्कुल नियंत्रित होने चाहिए। यदि आपके उद्देश्य नियंत्रित होंगे तो आप अपने मिशन में अवश्य सफल होंगे और इसी SUPER-TET 2022 में आप अपना सिलेक्शन ले जाएंगे। लेकिन जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, इन बातों को यदि आप ध्यान रखेंगे, इनको आप अपने व्यवहार में उतारेंगे तो आप अवश्य इसी साल सिलेक्ट हो जाएंगे। जब भी भर्ती आएगी तो पहला सिलेक्शन आपका होगा। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि आपका उद्देश्य कैसा होना चाहिए, निश्चित होना चाहिए। आप जब कक्षा में पढ़ाने के लिए जाएँ, जिस भी टॉपिक पर आप डिस्कशन करना चाहते हैं तो उसका उद्देश्य आपको आपके निश्चित होने चाहिए कि आप उन बच्चों को क्या बताने वाले हैं, कौन से उदाहरण उनके सामने प्रस्तुत करने वाले हैं, कौन से उदाहरण से बच्चों को ये चीज़ें सभी क्लियर हो पाएंगे। उन सभी गतिविधियों को जब आप पहले से तैयार कर लेंगे, आपके उद्देश्य निश्चित होंगे, तब जाकर आप शिक्षण करेंगे तो उसका प्रभाव आपको अवश्य देखने को मिलेगा। बच्चों को सारी चीज़ें इजीली क्लियर हो पाएंगे। I hope आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे और इस सिद्धांत को भी समझ पाए होंगे कि निश्चित उद्देश्य का सिद्धांत क्या होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट सिद्धांत आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट सिद्धांत कहता है स्टूडेंट्स आपके लिए नियोजन का सिद्धांत, या फिर इसको हम कहते हैं योजन का सिद्धांत। तो देखिए आपसे पूछा जा सकता है नियोजन का सिद्धांत या फिर आपसे पूछा जा सकता है योजन का सिद्धांत। तो कोई भी सिद्धांत हो, नियोजन या फिर योजन, बात सेम ही है कि एक ही सिद्धांत के नाम है, चाहे आप इसको नियोजन कह लीजिए या फिर योजन, यानी कि प्लानिंग करना होता है आपको इस सिद्धांत के अंतर्गत। तो क्या करना होता है देखिए स्टूडेंट्स, नियोजन का मतलब नियोजन भी कह सकते हैं हम इसको, समायोजन भी कह सकते हैं या फिर योजन। तो कहने का मतलब आप जो भी गतिविधियां होता है उन सभी को आप एडजस्ट करते हैं। यदि आप उनको एडजस्ट कर पाते हैं, आपके अंदर क्षमता है उन सभी चीज़ों को एडजस्ट करने की, तो इसका मतलब आप इस सिद्धांत से परिचित हैं। तो कहने का मतलब स्टूडेंट्स ये है कि शिक्षण करते समय प्रत्येक शिक्षक को अपनी शिक्षण योजना बनानी चाहिए। देखिए जब आप शिक्षण करते हैं, आप एक अध्यापक हैं और आपको पता है कि मुझे स्कूल में, मुझे विद्यालय में जाकर कक्षा में पढ़ाना होगा, तो पढ़ाने के प्रोसेस को ही हम शिक्षण कहते हैं। तो शिक्षण करते समय प्रत्येक शिक्षक को अपनी शिक्षण योजना बनानी चाहिए, यानी कि जो ये शिक्षण योजना है ये अपनी बनानी चाहिए। यदि आप शिक्षण करते समय आप अपनी शिक्षण योजना बनाते हैं तथा उसके प्रस्तुतिकरण का क्रम ज्ञात हो ताकि सीखने वाला भ्रमित ना हो। कहने का मतलब यह है स्टूडेंट्स कि शिक्षण करते समय प्रत्येक शिक्षक को, जो भी शिक्षक हैं उन सभी को शिक्षण करते समय अपने शिक्षण की योजना बनानी चाहिए, यानी कि पहले से उनको प्लानिंग करनी है कि उनको किस टॉपिक को पढ़ाना है, उनके पास कितना समय है और उन समय में उनको कितनी चीज़ें करा सकते हैं, वो सारी योजनाएं उनके पास पहले से होनी चाहिए। और जब वो सारी योजना पहले से करने के बाद उनका प्रस्तुतिकरण करेंगे तो प्रस्तुतिकरण के अंतर्गत उन्हें क्रम को भी ध्यान रखना होगा। यानी प्रस्तुतिकरण के अंतर्गत यदि वो अपने क्रम को ध्यान रखेंगे कि पहले मुझे किस टॉपिक पर बात करनी है, दूसरे नंबर पर किस टॉपिक पर बात करनी है और तीसरे नंबर पर किस टॉपिक पर बात करनी है, तो यदि उनको उसका क्रम पता होगा तो इसका मतलब वो जब कक्षा में पढ़ाएंगे, शिक्षण प्रोसेस करेंगे, जो भी बताएंगे वो उसमें उनकी शब्दों में आत्मविश्वास आपको देखने को मिलेगा, उनके बात करने के तरीके में वो फ्लो आपको देखने को मिलेगा। उनको ये पता होगा कि मुझे पहले पॉइंट पर किस पे बात करनी है, दूसरे पॉइंट पर किस पे बात करनी है और उनसे रिलेटेड उदाहरण क्या प्रस्तुत करने हैं। तो ये सारी चीज़ें जब वो बताएंगे अपने अकॉर्डिंग तो उसके अंतर्गत वो कभी रुकेंगे नहीं, उनका फ्लो नहीं रुकेगा, उनका आत्मविश्वास आपको झलकेगा। तो इन सारी चीज़ों को जब आप एक साथ इंक्लूड कर देंगे तो आपका जो शिक्षण है वो प्रभावी हो पाएगा। कहने का मतलब आप समझ पा रहे हैं कि जब आप किसी टॉपिक को 10 दिन 15 दिन पहले पढ़ते हैं और उसको रिमाइंड करते हैं तो आप अटकते हैं, रुकते हैं। आप कोई चीज़ बोलने जाते हैं तो आपको सारी चीज़ें बिल्कुल एग्जैक्ट आपको ध्यान नहीं आ पाते, लेकिन उनको यदि आप एक बार देख लेते हैं, 10 मिनट 15 मिनट पहले आप उनको देख लेते हैं तो आपको बताने के समय वो सारी रुकावटें आपको नहीं आती हैं, आप समझ पाते हैं, आपको याद रहता है और आपका बोलने का जो फ्लो है वो नहीं रुकता, आपके अंदर आत्मविश्वास झलकता है। तो ये सारी गतिविधियां क्या है स्टूडेंट्स, ये सारी गतिविधियां ही योजन है या नियोजन है, यानी समायोजन है। कहने का मतलब जब आप योजना बनाते हैं, कोई भी चीज़ करने की प्लानिंग बनाते हैं, तो ये करने के बाद जब आप उस कार्य को लगातार करते हैं तो इसका मतलब आपका वो प्रोसेस क्या हो पाता है, प्रभावपूर्ण हो पाता है। तो यदि आप एक प्रभावी शिक्षक बनना चाहते हैं, जिस भी कक्षा में आप जाते हैं उस पर अपना प्रभाव छोड़ना चाहते हैं, जिस भी बात आप उन बच्चों को जो भी मैसेज देना चाहते हैं उन मैसेज का प्रभाव यदि आप चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले योजना बनानी होगी, यानी कि सबसे पहले आपको नियोजन करना होगा कि आपको कब, कैसे, किस तरीके से करना है। और यदि आप ऐसी चीज़ों को करते हैं तो सीखने वाला भ्रमित नहीं होगा, यानी कि जो सीखने वाला होगा वो कभी भी भ्रमित नहीं होगा।
उसे सारी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी, क्योंकि आपके बताने में वो आत्मविश्वास उसको झलकेगा, आपके बताने में एक फ़्लो उसको दिखेगा और उन फ्लो के अकॉर्डिंग जब वो चीज़ों को समझते हुए जाएगा तो जो मैसेज आप उस बच्चे को देना चाहते हैं उस मैसेज तक आप इजीली पहुंच पाएंगे और उस बच्चे को भी वो मैसेज इजीली समझ आ पाएगा। तो कहने का मतलब ये है स्टूडेंट्स कि आप कोई भी गतिविधियां करते हैं, जैसे कि आपने प्रशिक्षण जब लिया होगा बीएड का या फिर डीएलएड का, तो आपने लेसन प्लान ज़रूर तैयार किया होगा। लेसन प्लान तैयार करने का मतलब ही यही होता है स्टूडेंट्स कि आप पहले से योजना बना रहे हैं कि आप क्या पढ़ाने वाले हैं कल की कक्षा में, या फिर आप 15 मिनट 20 मिनट पहले ही योजना बनाते हैं कि मुझे अगली क्लास में क्या पढ़ाना है। तो कहने का मतलब यही है, लेसन प्लान का मतलब ही यही है कि यदि आप शिक्षण करते समय प्रत्येक शिक्षक अपनी शिक्षण योजना बनाते हैं, यानी बनानी चाहिए। यदि शिक्षण करते समय प्रत्येक शिक्षक शिक्षण योजना बनाता है तो इसका मतलब उस शिक्षण का जो प्रभाव है वो बच्चों पर पड़ता है और बच्चे जो है किसी भी पॉइंट को लेकर भ्रमित नहीं होते, उनके मन में डाउट्स नहीं क्रिएट होते, उनका मन बिल्कुल स्पष्ट होता है कि मुझे क्या पढ़ना था और क्या मुझे पढ़ाया गया, वो सारी बातें उस बच्चों को क्लियर हो पाएंगे। टीचर के अंदर भी आत्मविश्वास झलकता है, वो भी फील करते हैं कि जो मुझे मैसेज देना था वो मैं उन तक सही तरीके से दे पाया हूँ, बच्चों को सारी बातें क्लियर हो पाई हैं। तो इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है और जब आप पहले से योजना बनाते हैं और उसके अकॉर्डिंग प्रस्तुतिकरण देते हैं तो आपको पहले से क्रम भी ज्ञात होता है कि मुझे पहले पॉइंट पर कौन से टॉपिक पर बात करनी है और उसके लिए कौन से उदाहरण मुझे बच्चों को देने हैं। तो आपको सोचने का समय आपको लेना नहीं पड़ता और जब आप ज़्यादा सोचने का समय नहीं लेते, आप बातों को सही ढंग से बताते हैं तो बच्चे इजीली उनको सुनते हैं, समझते हैं और सीखते हैं और इससे उन्हें भ्रमित नहीं होते। और इसका मतलब उन बच्चों पर जो इफ़ेक्ट पड़ता है वो पॉजिटिव पड़ता है और लगभग सभी बच्चे 90% बच्चों को वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। देखिए स्टूडेंट्स, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं कक्षा में जो दिव्यांग बालक होते हैं, दिव्यांगता से ग्रसित होते हैं, तो हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे भी हो, तो इसलिए 100% आप कुछ नहीं कह सकते और 100% कुछ होता भी नहीं है। आपको भी पता है कि कोई भी चीज़ अगर 100% है तो इसका मतलब ये है कि वो तो ईश्वर है, ठीक। तो ह्यूमन बीइंग के तहत आपको पता है कि 100% कोई भी चीज़ नहीं हो सकता। आप ये नहीं, ज़रूरी नहीं कि आपके कक्षा में 30 बच्चे तो 30 के 30 को आप बिल्कुल इजीली बातों को क्लियर कर दे। हो सकता है 2-3 बच्चे आपकी बात को ध्यान से ना सुने, ठीक है, लेकिन वो सारी गतिविधियां यदि आप ये मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों को ध्यान रखेंगे तो उन बच्चों को भी आप इजीली कंट्रोल करेंगे, उन बच्चों को कंट्रोल करने के तौर तरीके आप जान पाएंगे और उनको उस ढंग से भी कंट्रोल कर पाएंगे। तो I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि नियोजन या फिर योजन का सिद्धांत होता क्या है।
और एज अ टीचर हमें पहले से शिक्षण योजना क्यों बनानी चाहिए, इसका क्या इम्पैक्ट उन बच्चों पर पड़ता है और हम पर भी पड़ता है, क्योंकि जब हम कोई टॉपिक पढ़ाने के लिए जाते हैं और हम बच्चों को पढ़ाते हैं और बच्चे को वो चीज़ समझ आती है तो एक तो टीचर को भी अच्छा फील होता है और दूसरी बात बच्चे उस टीचर की तारीफ़ करते हैं, तो ये भी एक तरीके से पॉजिटिव मोटिवेशन होता है। जैसे कि मान लीजिए कि इस समय मैं आपको जो क्लासेस दे रहा हूँ, कुछ बच्चों के ऐसे मैसेज भी आ रहे हैं कि सर आपका जो ये कंटेंट है ये बिल्कुल SUPER-TET के लिए उपयोगी है और आप जो है हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहिएगा जब तक SUPER-TET 2022 का एग्ज़ाम नहीं हो जाता है। तो इस तरीके के कॉम्प्लीमेंट, इस तरीके के कमेंट्स जब आपको देखने को मिलते हैं तो आपको लगता है, जैसे कि मैं इस समय फील करता हूँ कि शायद मैं कुछ बेहतर कर रहा हूँ, क्योंकि जिस बात को मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ शायद आप मेरी बातों को समझ पाते होंगे, इसीलिए आपके इस तरीके के कमेंट्स आते हैं। तो स्टूडेंट्स, एक गुजारिश मैं आपसे ये करना चाहूँगा कि जितने भी स्टूडेंट्स मेरे क्लासेस को देख रहे हैं या मेरे को फॉलो कर रहे हैं, तो सभी थोड़ा-थोड़ा अगर आप कमेंट्स करेंगे और मुझे इस तरीके से मोटिवेशन मिलेगा तो शायद मैं आपके लिए और ज़्यादा मेहनत कर पाऊँ। हालांकि मैं मेहनत आपके साथ अवश्य ही करता हूँ, चाहे आप कमेंट्स दे या ना दे, बट यदि आप ऐसे कमेंट्स देते हैं तो मेरे को भी अच्छा लगता है, मुझे भी लगता है कि मैं शायद सही कर पा रहा हूँ। और अगर मान लीजिए कि मुझे थोड़ा सुझाव भी आपको देने हैं तो आप मुझे सुझाव भी दे सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपकी बातों को फॉलो करूँ और इस तरीके से मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा तो मुझे भी लगता रहेगा कि हाँ मैं सही डायरेक्शन में चल रहा हूँ और मुझे और क्या बेहतर करना चाहिए। जो भी स्टूडेंट SUPER-TET की तैयारी कर रहे हैं और मुझे फॉलो कर रहे हैं वो प्लीज़ थोड़ा सा कमेंट्स कर दीजिए अपने हिसाब से। जो भी यदि आपके कोई सुझाव भी है तो उसको भी हम मानेंगे और उसको फॉलो करने की कोशिश करेंगे। और यदि आपको अच्छा लगता है तो आप कमेंट करते हैं तो उससे हमें इंटरनली मोटिवेशन मिलता है कि शायद हम कुछ सही डायरेक्शन में काम कर पा रहे हैं। तो आपसे आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और मुझे थोड़ा इंटरनल मोटिवेशन आपसे भी मिल पाएगा, इतना मैं उम्मीद कर सकता हूं आपसे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट इसी सिद्धांत के अंतर्गत क्या बताया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है स्टूडेंट्स योजना से लाभ। देखिए स्टूडेंट्स योजना से क्या लाभ होते हैं। देखिए समय व श्रम की बचत। देखिए स्टूडेंट्स की जैसे आप नियोजन का सिद्धांत या योजन के सिद्धांत को पढ़ रहे हैं तो इसके अंतर्गत आपने देखा कि एज अ टीचर हमें क्या करना चाहिए। तो एज अ टीचर हमें जो है पहले से योजना बनानी चाहिए। जब हम प्लानिंग करते हैं पहले से और उस प्लानिंग को फॉलो करते हैं तो हम जिस चीज़ को बच्चों को देना चाहते हैं या जिस मैसेज को बच्चों को देना चाहते हैं वो पूर्ण होता है। और जब हमारे उद्देश्य पूर्ण होते हैं तो उसका प्रभाव बच्चों पर पड़ता है कि बच्चों के उसमें शिकायत के चांसेस कम हो जाते हैं और सभी बच्चों को वो बातें क्लियर हो पाती है। लेकिन स्टूडेंट्स इस योजना के बहुत सारे लाभ भी हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जब आप पहले से योजना बनाकर जाएंगे तो आपके एक तो समय आपको पता होगा कि मेरे को क्लास में 30 से 35 मिनट समय देने हैं, तो उस 30 से 35 मिनट में मैं कितनी बातों को बच्चों को समझा सकता हूँ इजी वे में। तो ये आपको प्लानिंग करनी होगी। हो सकता है कि जैसे मैं अभी आपको क्लासेस दे रहा हूँ तो मैं लगभग 3 सिद्धांत के आसपास बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये लगता है कि 3 सिद्धांत सफिशिएंट है कि तीन-तीन सिद्धांत करके यदि हम करेंगे तो इन 12 सिद्धांतों को हम 4 क्लासेस के माध्यम से कंप्लीट कर लेंगे और ये तीनों सिद्धांत आपको ईजी वे में समझ भी आ जाएंगे। क्योंकि स्टूडेंट्स बात यह है कि ये समझना ज़रूरी है, कंटेंट ज़्यादा करने से बेहतर है कि आप चीज़ों को समझ कर करें, क्योंकि क्वेश्चन आपके व्यावहारिक जीवन से जुड़े हुए बनेंगे, क्वेश्चन रिपीटेड कम होंगे, 10% क्वेश्चन रिपीटेड हो सकते हैं बट 90% न्यू क्वेश्चंस बनेंगे। तो न्यू क्वेश्चंस आप तभी कर पाते हैं जब आप चीज़ों को समझ कर चलते हैं। और दूसरी खास बात यह है कि जब आप चीज़ों को रटते हैं तो आपके माइंड की मेमोरी जो स्पेस है वो ज़्यादा स्पेस लेता है, ठीक। लेकिन जब आप समझ कर चलते हैं तो आपका स्पेस नहीं घिरता, आप जो है ज़्यादा लंबे समय तक चीज़ों को समझ सकते हैं। और कुल मिलाकर जो आप ये शिक्षण प्रोसेस या फिर बाल मनोविज्ञान जो भी चीज़ें पढ़ते हैं, इसमें आपको लिखने की आवश्यकता नहीं होती। ये टॉपिक ऐसे हैं, इसको आपको समझने की आवश्यकता होती है, क्योंकि आपके पास जो क्वेश्चंस होंगे वो ऑब्जेक्टिव में होंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में राइट ऑप्शन तक आपको पहुंचना है। तो कहने का मतलब स्टूडेंट्स ये है कि जब आप अपनी कक्षा में 30 से 35 मिनट बच्चों को देने वाले हैं तो उस 30 से 35 मिनट में आप कितनी बातों को उन बच्चों तक इजी वे में क्लियर कर सकते हैं, ये बात आपको पहले से तय करनी होगी और इसी को ध्यान में रखकर आपको पहले से योजना बनानी होगी। यदि आप योजना बनाकर जाएंगे तो आपके चांसेस ज़्यादा होंगे कि जो भी बातें आप उन बच्चों को बताएंगे वो इजी वे में बता पाएँ और हो सकता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बता पाएँ। लेकिन यदि आप योजना पहले से नहीं बनाएंगे तो आपको ये नहीं पता होगा कि मैं 30 से 35 मिनट में कितने बिंदुओं पर बात कर सकता हूं। तो एक तो आपके समय की बचत होगी, दूसरी बात यह भी है स्टूडेंट्स कि आपके श्रम की बचत होगी। हो सकता है कि आप पहले से योजना बनाकर नहीं आए तो आप एक ऐसे उदाहरण प्रस्तुत कर रहे हैं जो बच्चों को क्लियर नहीं हो पा रहे, तो उसके लिए आप दूसरे उदाहरण सोच रहे हैं, दूसरे उदाहरण में भी क्लियर नहीं हो पा रहे तो आप तीसरे उदाहरण सोच रहे हैं, तो इससे बच्चे को क्लियर नहीं हो पा रहे हैं और आपको ज़्यादा उदाहरणों का सहारा लेना पड़ रहा है उन बच्चों को उस बात को समझाने के लिए। यही काम यदि आप पहले से योजना बनाकर आएंगे तो आप पहले से डिसाइड कर लेंगे कि इस बिंदु पर बात करने के लिए कौन से उदाहरण उपयुक्त है और किस उदाहरण को देने से ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाएंगी बच्चों को। तो कहने का मतलब यह है कि जब आप पहले से योजना बनाते हैं तो योजना बनाने से लाभ ये होता है, एक तो टीचर को समय की बचत भी हो जाती है और दूसरी बात यह है कि उनके श्रम की बचत भी हो जाती है कि उनको ज़्यादा बोलना नहीं पड़ता, क्योंकि आपको पता है कि जब आप ज़्यादा समय तक बोलते हैं तो आपकी ज़्यादा एनर्जी वेस्ट होती है। तो यदि पहले से योजना बनाकर आएंगे तो आप पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, ठीक है, सही उदाहरण, उपयुक्त उदाहरण का उपयोग करेंगे और जब आप उपयुक्त उदाहरण का उपयोग करेंगे बच्चों के सामने तो बातें उनको इजी वे में क्लियर हो पाएंगे। तो हो सकता है कि आप एक से दो उदाहरण में उन बात को क्लियर कर दें, बट यदि आप चार पांच उदाहरण प्रस्तुत करते हैं तब जाके समझाते हैं तो इसका मतलब आप ज़्यादा थक जाएंगे, यानी कि आपकी श्रम ज़्यादा हो जाएगी। तो कुल मिलाकर आप समझ पाए होंगे कि पहले योजना बनाने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, एक तो समय की बचत, दूसरा श्रम की बचत।
दूसरा पॉइंट ये स्टूडेंट्स योजना बनाने से कि शिक्षण अधिगम क्रमबद्ध होगा। अगर आप पहले से योजना बनाकर तैयारी कराएंगे बच्चों को तो जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है ये कैसा होगा, क्रमबद्ध होगा। जब आप कोई भी चीज़ क्रमबद्ध वे में करते हैं यानी कि क्रम से चलते हैं तो सारी बातें क्लियर हो जाती है और जो भी उस चीज़ को फॉलो करते हैं उनको कोई टफ चीज़ें नहीं लगती, उनको वो इजी वे लगने लगते हैं। उनको लगता है कि हमने जो भी पढ़ा है हमें लगभग सभी चीज़ें पता है और ये चीज़ें उतनी हार्ड नहीं है जितना हम सोच समझ रहे थे। तो कहने का मतलब यदि आप पहले से योजना बनाएंगे तो शिक्षण अधिगम एक क्रमबद्ध तरीके से चलेगा और एक क्रमबद्ध तरीके से चलेगा तो ना तो बच्चे को बोरियत लगेगा और ना ही बच्चों को ज़्यादा हार्ड लगेगा, वो ईजी वे में चीज़ों को समझ पाएंगे। और तीसरा लाभ ये स्टूडेंट शिक्षण योजना बनाने से कि शिक्षण का उद्देश्य पूरा होगा। देखिए कुल मिलाकर बात यह है कि आपका उद्देश्य पूर्ण होना चाहिए। जब आपका उद्देश्य मतलब आप जिस भी बिंदु पर बात करना चाहते हैं आपका मकसद ये होना चाहिए कि ये टॉपिक आज के बाद इन बच्चों को कभी, इन बच्चों के मन में कोई भ्रम ना रहे, ये टॉपिक आज मैं इस तरीके से समझाऊं कि बच्चों को क्लियर हो पाए। तो इसके लिए आपको पहले से योजना बनानी होगी और आपका उद्देश्य यही होना चाहिए हमेशा कि मैं जिस भी टॉपिक को बच्चे के सामने प्रस्तुत करूँ वो बच्चे को ईजी वे में क्लियर हो पाए, क्योंकि आपका उद्देश्य ही है उस टॉपिक को समझाने का। अब स्टूडेंट्स इसमें क्या है कि हो सकता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो ये सोच विचार कर सकते हैं कि क्या है, उनको पढ़ाना ही तो है, इस इतना इन सब चीज़ों को इतना सोचने या समझने की आवश्यकता नहीं है। देखिए वो आपका व्यक्तित्व डिसाइड करता है कि आप किस प्रकार की सोच रखते हैं, लेकिन जो एग्जामिनर का माइंडसेट है वो चाहता है कि आप जो भी शिक्षक नियुक्त हो वो बेहतर शिक्षक हो, उनके पढ़ाने के तौर तरीके बेहतर हो, बच्चे को वो डेवलप कर सके, ठीक है। और इसीलिए गवर्नमेंट आपको लगभग फिफ्टी थाउजेंड के आसपास सैलरी प्राइमरी टीचरों को इस समय दे रही है। बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स हैं जिनकी सैलरी लगभग फोर्टी नाइन थाउजेंड प्लस है। तो कहने का मतलब आप समझ सकते हैं एक प्राइमरी लेवल पर आप वन टू फिफ्थ को पढ़ाने जा रहे हैं और आपकी सैलरी फोर्टी नाइन थाउजेंड यानी लगभग फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आपकी सैलरी है। आप कोई भी और विभाग देख लीजिए, इतनी सैलरी हर विभाग में नहीं है। ये बड़े-बड़े अधिकारियों को भी लगभग लगभग इसमें थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट और मिलता है। इतनी मोटी सैलरी हर विभाग में नहीं मिलता, लेकिन शिक्षा विभाग में आपको प्राइमरी लेवल पर ही इतनी मोटी सैलरी आपको दे रही है गवर्नमेंट। तो इसका मतलब गवर्नमेंट आपसे चाहती भी है कि आप कुछ उनके हिसाब से इस तरीके से कार्य करें। तो कहने का मतलब ये है कि यदि आप इस पोजीशन पर पहुंचना चाहते हैं तो आपके उद्देश्य पूर्ण होने चाहिए। और ये जितनी भी बातें मैंने आपको बताई स्टूडेंट्स, यानी योजना, तो ये योजना आप जब अपने व्यवहार में उतारेंगे तो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा कि जब भी आप कक्षा में पढ़ाने के लिए जाएंगे तो आप जो भी टॉपिक पर बातचीत करेंगे बच्चे को वो टॉपिक ईजी वे में क्लियर हो जाएंगे, उन्हें स्पष्ट हो जाएंगे और आपका टीचिंग का जो प्रभाव है, आपकी टीचिंग का जो प्रभाव है वो उन बच्चों पर पड़ेगा और बच्चे हमेशा आपको याद करेंगे कि हमें जो टीचर ने पढ़ाया था वो बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया था और वो टीचर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। तो कहने का मतलब स्टूडेंट्स, वो टीचर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, ये वो कॉम्प्लीमेंट होते हैं जो एक टीचर को बहुत मेहनत करने के बाद ऐसे कमेंट्स सुनने को मिलता है। वरना आप समझ सकते हैं कि आप बहुत सारे टीचर हैं, यूट्यूब पर भी बहुत सारे टीचर हैं, बहुत बेहतर बेहतर टीचर भी हैं यूट्यूब पर और बहुत ऐसे भी टीचर हैं जो लोगों को गुमराह करते हैं, सिर्फ अपनी बातों में फंसाते हैं, लेकिन उनके कंटेंट में दम नहीं होता। बहुत सारे स्टूडेंट्स उन पर उम्मीद करते हैं, भरोसा करते हैं और तैयारी करते हैं, लेकिन जब रिजल्ट आता है, मेहनत तो काफ़ी करते हैं बट जब रिजल्ट आता है तो उनके विपरीत होते हैं। तो ऐसे बच्चे फिर क्या करते हैं बताइए? ऐसे बच्चे, ना तो उन बच्चों का कोई दोष है, लेकिन वही बात है कि जो टीचर ऐसे भ्रमित करते हैं वो अपने मिशन में भी सफल नहीं होते, उनकी रोजी रोटी दो चार दिन तक ही है, उसके बाद वो भी समाप्त हो जाएगा। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि किसी को भी भ्रमित ना करें, जिसको भी आप जितना दे सकते हैं वो ईमानदारी के साथ दे, यही मेरा उद्देश्य है। आप समझ पा रहे हैं कि नियोजन के सिद्धांत या फिर योजन के सिद्धांत का क्या महत्व है आपके लिए। तो स्टूडेंट्स, ये जो मैंने आपको योजन के सिद्धांत आपको बताए, ये आप एज अ टीचर आपको ये चीज़ें फील करनी है उन बच्चों के लिए। लेकिन मैं आपको यहाँ से एक और उदाहरण बताता हूँ कि यदि आप इन बातों को अपने लाइफ में भी उतारेंगे, अपने जीवन में भी उतारेंगे, यानी नियोजन के सिद्धांत को अपने जीवन में उतारेंगे, तो आप भी अपने मिशन में हंड्रेड परसेंट सक्सेस होंगे। इसके पीछे कारण ये है कि जब आप प्लानिंग पहले से करेंगे कि मुझे SUPER-TET 2022 में इस बार सिलेक्शन लेना ही है, तो उसको लेने के लिए जो भी प्लानिंग है वो आपको अभी से करनी होगी। और अभी से आपको one by one topic, psychology को आपको कितना समय देना है, मैथ्स को आपको कितना समय देना है, करंट अफेयर्स को आपको कितना समय देना है, इन सभी चीज़ों की यदि आप प्लानिंग करते हैं और उस प्लानिंग के अकॉर्डिंग आप कार्य करते हैं तो आपका उद्देश्य अवश्य पूर्ण होगा। और आपको टारगेट पहले से सेट करने होंगे कि इसका जो सिलेबस है मुझे तीन महीने में कंप्लीट कर सकता हूँ या चार महीने में कर सकता हूँ या पाँच महीने में कर सकता हूँ, ये आप पर डिपेंड करता है कि आप अपनी योजना को किस तरीके से सेट कर सकते हैं। आप पाँच महीने छः छः घंटे पढ़कर भी निकाल सकते हैं, आप चार महीने में आठ आठ घंटे पढ़कर भी निकाल सकते हैं, आप बारह बारह घंटे तीन महीने पढ़कर भी अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं। ये आप पर डिपेंड करता है। यदि आप पहले से योजना बनाते हैं, आपके उद्देश्य पूर्ण होते हैं कि हर हाल में इस बार SUPER-TET 2022 को क्लियर करना है, तो आप हंड्रेड परसेंट अपने मिशन में सक्सेस होंगे, इतना मेरा भरोसा है। SUPER-TET से रिलेटेड जो भी साइकोलॉजी के तीन टॉपिक है, बाल मनोविज्ञान, शिक्षण कौशल और जीवन कौशल एवं प्रबंधन, ये जो तीन टॉपिक है स्टूडेंट्स दस दस मार्क्स से रिलेटेड, इन पर आप निश्चिंत हो जाइए। आप मुझ पे भरोसा कर रहे हैं, आपने मेरे से आशा की है कि मैं आपके साथ अंत तक जुड़ा रहूँगा, मैं आपके साथ हमेशा जुड़ा रहूँगा।
और SUPER-TET 2022 जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक मैं आपके साथ जुड़ा रहूँगा और मैं आपको साइकोलॉजी में 30 में से 28 प्लस आपको मार्क्स दिलाऊंगा। लेकिन शर्त सिर्फ मेरी एक ही है स्टूडेंट्स कि जितना मेहनत मैं कर रहा हूँ आप समझ पा रहे होंगे। यदि आप एक मेहनती स्टूडेंट्स हैं और आपने अपने जीवन में मेहनत की है और आप SUPER-TET, बीएड या फिर डीएलएड तक पहुँचे हैं मेहनत करके, तो आप समझ पा रहे होंगे कि जो कंटेंट मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ ये बहुत सारी किताबों को पढ़ने के बाद, बहुत सारे कंटेंट्स को तलाशने के बाद छोटे-छोटे पॉइंट्स और छोटी-छोटी महत्वपूर्ण बातों को मैं इंक्लूड करता हूं और उनको इंक्लूड करके आपके सामने लेकर आता हूं। तो जितनी मेहनत मैं कर रहा हूं इसका यदि आप 50% भी मेहनत कर लेंगे और मेरी बातों को फॉलो करेंगे, आप प्रॉपर नोट्स बनाएंगे, उसको रिवाइज करेंगे, तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि आपके 30 में से 28 प्लस मार्क्स कहीं नहीं जाएंगे। आप यूट्यूब में इधर-उधर मत भटकिए। आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आप मुझे फॉलो कीजिए, यदि आपको कोई मेरे से बेहतर टीचर आपको लगता है तो आप उनको फॉलो कीजिए, लेकिन शर्त यह है कि आपको मेहनत अवश्य करनी होगी। चाहे आप आज करेंगे तो जल्द से जल्द सफलता प्राप्त करेंगे, और अगर आप इस समय भटक जाएंगे और इधर-उधर भटकते रहेंगे, कभी इस चैनल से पढ़ लिया कभी उस चैनल से पढ़ लिया, तो इसका मतलब आप भटक जाएंगे, और अगर आप भटक गए तो आपका SUPER-TET 2022 का मिशन खत्म हो जाएगा और फिर आपको वेट करना होगा अगली भर्ती के लिए। तो स्टूडेंट, जो भी मैंने आपको बातें बताई हैं इसके लिए जीवन में सफल होने के लिए आपको पहले से प्लानिंग करनी होती है। तो I hope आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे, और जो भी मैंने अभी तक आपको बताया स्टूडेंट्स, यदि आप अपनी प्लानिंग पहले से कर लेते हैं तो आप अपने मिशन में अवश्य सफल होंगे और आप साइकोलॉजी से रिलेटेड निश्चिंत हो जाइए। 30 मार्क्स के लिए सिर्फ आप ये कीजिए कि आप मेहनत कीजिए, बराबर मेहनत कीजिए, जैसे मैं आपको बताता हूँ वैसे ही आप मेहनत करते रहिए। आपके साइकोलॉजी में जैसे जैसे मैं आपको कंटेंट देता हूँ उसको नोट्स बनाइए प्रॉपर, इसको रिवाइज कीजिए, और जैसे जैसे मैं आपको बताता हूँ बस वैसे वैसे करते रहिए। आपके 30 में से 28 प्लस मार्क्स कहीं नहीं गए। आप इस सब्जेक्ट से निश्चिंत हो जाइए और आप अपने बाकी सब्जेक्ट्स जो भी आपके वीक सब्जेक्ट्स हैं उन पर फोकस कीजिए। चलिए नेक्स्ट सिद्धांत पर आगे बढ़ते हैं, और नेक्स्ट सिद्धांत आपसे कहता है स्टूडेंट चयन का सिद्धांत। देखिए चयन का सिद्धांत यानी चयन का मतलब ही होता है चॉइस, यानी कि चुनने का जो सिद्धांत है, यानी कि आप किसी भी चीज़ को जो चॉइस करते हैं, किसी भी चीज़ का जो चयन करते हैं, तो इसका सिद्धांत क्या बताता है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इसमें बताया गया है कि शिक्षक के अच्छे चयन की योग्यता पर उसके कार्य की सफलता निर्भर करती है। देखिए जब शिक्षक हैं आप और आप जब किसी भी चीज़ को अच्छे तरीके से चयन करेंगे, यानी कि सही ढंग से उनका चयन करेंगे, यदि आपके अंदर अच्छे चयन की योग्यता है तो इसका मतलब आपके जो कार्य हैं, यानी कि जो आपके कार्य हैं उसकी सफलता भी आपके चयन पर निर्भर करती है। यानी कि आप जिस तरीके का चयन करेंगे आपके कार्य की सफलता भी उसी अनुरूप होगा। कहने का मतलब यह स्टूडेंट्स कि जब आप शिक्षण प्रोसेस के दौरान जब आप अपनी कक्षा में पढ़ाते हैं तो आप उन बच्चों के सामने जो भी कंटेंट को लेकर जाएंगे उनको पढ़ाने के लिए, तो उनमें जो उदाहरण, उनके जो कंटेंट में जो भी पॉइंट होंगे उनका चयन आप जिस ढंग से करेंगे तो आपके कार्य की सफलता भी आपके उस चयन पर निर्भर करेगी।
जैसा चयन आप करेंगे, आपके अंदर जैसा चयन करने की योग्यता होगी तो आपके कार्य की सफलता भी उस पर निर्भर करेगी। यानी कि जितना ज़्यादा बेहतर चयन करेंगे, आपके कार्य की जो सफलता है वो उतना ही बेहतर हो पाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए स्टूडेंट, जैसे कि मैं आपको बता दूं, जैसे आप SUPER-TET 2022 को टारगेट कर रहे हैं, तो इस समय जो भी आप SUPER-TET को टारगेट कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं इस एग्ज़ाम्स को क्रैक करूं, तो इसके लिए आपको अच्छे कंटेंट को चूज़ करने की योग्यता होनी चाहिए। यदि आप अच्छे कंटेंट को चूज़ कर पाएंगे और उसके अनुसार आप कार्य कर पाएंगे तो आप अपने मिशन में अवश्य सफल होंगे। तो आपकी जो सफलता है वो आप पर निर्भर करती है कि आप उनका चयन किस तरीके से करते हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो कोई भी पब्लिकेशंस की बुक लेकर आते हैं और उसको पढ़ते हैं और उसके अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते हैं। तो कहने का मतलब ये स्टूडेंट्स कि जो बच्चे हैंड रिटन नोट्स बनाते हैं वो करते क्या हैं, जो बिंदु बच्चों को पता होते हैं उस बिंदु को कभी भी वो नोट्स में इंक्लूड नहीं करते हैं। जिन बिंदुओं को उनको पता नहीं होता उनको नोट्स में इंक्लूड करते हैं और फिर बाद में उसको रिवाइज करते हैं। तो यदि वो चयन सही ढंग से करते हैं, उनका चयन करने की योग्यता उनके अंदर है, तो उनके चयन करने के ऊपर निर्भर करता है कि उनकी सफलता किस प्रकार की होने वाली है। क्या वो इस एग्जाम में 120 प्लस मार्क्स गेन कर पाएंगे या 110 प्लस मार्क्स गेन कर पाएंगे या फिर क्वालिफाई हो पाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि आपकी सफलता आपके अच्छे चयन की योग्यता पर निर्भर करती है, इसलिए चयन करना ज़रूरी है। कहने का मतलब ये है कि आप जो भी टॉपिक बच्चों को समझाने के लिए जा रहे हैं, उस टॉपिक को समझाने के लिए जिस भी उदाहरण का आप चयन कर रहे हैं वो उदाहरण ऐसे होने चाहिए कि आप वो उदाहरण प्रस्तुत करें और बच्चों को वो बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाए, क्लियर हो जाए। इसलिए उस चयन को लेकर आपको पहले से योजना बनानी पड़ती है। यदि आप पहले से बनाते हैं तो आप बहुत सारे विचार विमर्श करते हैं और सही उदाहरण को अपनी योजना के अंतर्गत शामिल कर पाते हैं। और यदि आप सही ढंग से योजना नहीं बनाते हैं, आप योजना बिना बनाए आप कक्षा में चले जाते हैं, तो आप उस समय जो उदाहरण प्रस्तुत करेंगे ये आपको भी नहीं पता कि ये बच्चों को क्लियर हो पाएंगे या नहीं। हो सकता है कि आप एक ही उदाहरण में बच्चों को क्लियर कर दें और ऐसा भी हो सकता है कि आपको उस पॉइंट को क्लियर करने के लिए 4 से 5 उदाहरणों का सहारा लेना पड़े। तो कहने का मतलब ये है कि आप चयन करना भी आपको पता होना चाहिए कि आप किस प्रकार से बच्चों के सामने कौन से उदाहरण का किस तरीके से चयन करेंगे। तो आई होप आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि रायबर्न साहब ने चयन के सिद्धांत के बारे में क्या बताया। तो रायबर्न साहब के अनुसार उन्होंने चयन के सिद्धांत के ऊपर एक कथन दिए हैं, जो कथन आपके सामने है कि ज्ञान का स्वरूप अथाह सागर के समान है, अतः शिक्षण के दौरान ज्ञानी रूपी अथाह सागर से चुनकर सामग्रियों को बच्चों के सामने प्रस्तुत किया जाना चाहिए। देखिए, आपको भी पता है कि जो ज्ञान का स्वरूप है, यानी कि जो ज्ञान है इसका जो रूप है वो अतः सागर के समान है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि ज्ञान अतः सागर के समान है। यदि आप ज्ञान में से एक या यानी कि सागर से आप एक या दो बाल्टी पानी निकाल लेते हैं तो उससे सागर का कुछ जाता नहीं है। उसी तरीके से ज्ञान इस ब्रह्मांड में बहुत है, तो आप अकेले उन सभी ज्ञानों को अपने अंदर समेट नहीं सकते, लेकिन जितनी भी ज्ञान आप ले सकते हैं उन ज्ञानों को यदि आपको देने का तरीका पता है, चयन करने का तरीका पता है, तो हो सकता है कि जिस मैसेज को आप दूसरों तक पहुंचाना चाहते हैं वो जल्द से जल्द पहुंच जाए और उनमें डाउट्स भी उनके ना बने, यानी कि वो स्पष्ट हो जाए या क्लियर हो पाए। और ऐसा भी हो सकता है कि आप अपनी बात को बताना चाहते हैं लेकिन आप सही ढंग से उसको व्यक्त नहीं कर पाते हैं, इसका मतलब आप उनके सामने सही उदाहरण प्रस्तुत नहीं कर पाते हैं। तो कहने का मतलब रायबर्न साहब ने ये कहा है आपसे कि ज्ञान का स्वरूप अतः सागर के समान है, अतः शिक्षण के दौरान ज्ञान रूपी अतः सागर से, यानी कि जो ज्ञान रूपी अतः सागर है उसे शिक्षण के दौरान चुनकर सामग्रियों को, यानी कि कुछ सामग्री ऐसे होते हैं जिनको चुनकर बच्चों के सामने प्रस्तुत करने होते हैं। यानी कि जब आप बच्चों के सामने कुछ सामग्रियों को प्रस्तुत करते हैं और उनके माध्यम से आप उस बात को समझाते हैं तो वो बहुत अच्छे ढंग से क्लियर हो पाते हैं। तो यही आपको रायबर्न साहब भी बता रहे हैं कि ज्ञान का स्वरूप तो अतः सागर है, लेकिन आप सभी के सभी ज्ञान उनको दे नहीं सकते। आप उनको सही ढंग से कुछ सामग्रियों को यदि बच्चों के सामने प्रस्तुत करते हैं तो उसके माध्यम से आप अपने संदेश को उन तक पहुंचा सकते हैं। कहने का मतलब स्टूडेंट्स ये है कि जो shikshan_adhigam के सिद्धांत है, जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं है कि इस टॉपिक को आपने जीवन में कभी नहीं पढ़ा होगा। यदि आपने डीएलएड का प्रशिक्षण लिया होगा या बीएड का प्रशिक्षण लिया होगा तो कहीं ना कहीं आप इस टॉपिक से अवगत होंगे। हो सकता है कि आपने ध्यान दिया है या फिर ना दिया हो। यदि दिया है तो अब आपको पता चल पा रहा होगा कि ये कंटेंट क्या है, कहाँ से आ रहा है, और यदि आपने ध्यान नहीं भी दिया होगा तो भी आप समझ पा रहे होंगे। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि आप समझ सकते हैं कि ये जो आपका एक पूरा का पूरा जो टॉपिक है, ये पूरी किताब है आपके डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर में, बट आप वहाँ से पूरी किताब को नहीं पढ़ सकते क्योंकि उस पूरी किताब में से एक या दो प्रश्न आपके एग्जाम से पूछे जाएंगे। हो सकता है दो से अधिक प्रश्न भी पूछ लिया जाए, लेकिन मैक्सिमम दो प्रश्न पूछे जा सकते हैं और चांसेस हैं एक प्रश्न भी उठा लिया जाए। लेकिन कहने का मतलब ये है कि स्टूडेंट्स आप एक या दो नंबर के लिए पूरी किताब को किस तरीके से पढ़ेंगे और उनके हर एक बिंदु को किस तरीके से याद रखेंगे। तो इसीलिए आपको कंटेंट को डिसाइड करना होता है कि कौन सा कंटेंट कैसा रहेगा, कहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैं आपके लिए किस तरीके के कंटेंट को आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। आप यदि इन सभी कंटेंटों के प्रॉपर नोट्स बनाते हैं और इनको बार-बार रिवाइज करते हैं तो आपको सारी बातें स्पष्ट हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगे, आपको कहीं भटकना नहीं पड़ेंगे और आप इजीली super TET 2022 में थर्टी में से twenty eight plus marks easily gain gain कर पाएंगे। तो आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और आपने जाना कि आज हमने निश्चित उद्देश्यों का सिद्धांत कब और कैसे करना होता है और इसका यूज़ हमें कब कैसे करना चाहिए, नियोजन का सिद्धांत या फिर योजना का सिद्धांत यानी कि इसका यूज़ हमें कब और कैसे करना होता है, किस कंडीशन में हमें किस सिद्धांत का उपयोग करना चाहिए और इसके बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं। और उसके बाद आपने चयन के सिद्धांत को भी पढ़ लिया होगा। आई होप आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। यदि आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। और यदि आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे तो भी आप कमेंट के माध्यम से मुझे बता सकते हैं, जिससे मुझे इंटरनल मोटिवेशन मिल सकता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए लाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।